हेलो एवरीवन, हमारी जो आज की थ्योरम है वो है F. Riesz Theorem. देखो क्या हो रहा है कि ये जो नेमिंग थ्योरम है ना, ये पेपर में सबसे ज़्यादा आती है नेमिंग थ्योरम कि टीचर को एक मिनट लगती है कि किसी भी चीज़ का नाम लिख देगा, lebesgue monotone करा दो भाई, अब आप Fatou's lemma कराओ, Jordan Decomposition कराओ, F. Riesz कराओ, विटाली कराओ, इगोर्फ कराओ। तो क्या होता है उनको थोड़ा सा टाइम लगता है किसी भी चीज़ को लिखने के लिए, ठीक है। तो इसमें देखो क्या होता है, इसकी स्टेटमेंट की तरफ जाते हैं। क्या है कि एफ एन एक सीक्वेंस है किसकी, मेजरेबल फंक्शन की। हाँ भाई पुराने हो गई ये चीज़ें तो पढ़ते पढ़ते। आगे बताओ, which converge in a in measure to F naught. इसका मतलब क्या है, वही है सिंपल सा कि एफ एन एफ को क्या कर रही है, Measure कर रही है, ठीक है। और एफ एन किसकी सीक्वेंस है, मेजरेबल फंक्शन की। तो क्या कह रहा है कि अगर एफ एन एफ को कन्वर्ज कर रही है तो एफ एन के नाम की एक सीक्वेंस मिलेगी किसकी, एफ एन की, जो कि कन्वर्ज करेगी किसको, एफ को। कैसे करेगी भाई, ऑलमोस्ट एवरीवेयर। फिर बता देती हूँ ऑलमोस्ट एवरीवेयर का मतलब क्या होता है, ऐसी प्रॉपर्टी कि जिस पॉइंट पे होल्ड नहीं करती उस सेट की जो Measure होती है वो क्या होती है, ज़ीरो, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि एफ एन एक सीक्वेंस था वो मेजरेबल फंक्शन की जो कि कन्वर्ज करती है in measure to F, F से। तो एक सब सीक्वेंस मिलेगी किसकी, एफ, एफ की। एफ की एक सब सीक्वेंस क्या उठा ली कोई एफ एन के नाम की, कि वो भी एफ को कन्वर्ज करेगी, लेकिन सिंपली कन्वर्ज नहीं करेगी। वो कैसे कन्वर्ज करेगी, वो ऑलमोस्ट एवरीवेयर कन्वर्ज करेगी। तो इसका proof तो है ना बहुत छोटा सा है, लेकिन आपने वो कहावत सुनी होगी ना कि जितनी छोटी उतनी खोटी, तो वही इसके ऊपर है। इस बड़े घुमाऊ थ्योरम है, बस आधे पेज की है, ठीक है। तो चलो कंटिन्यू करते हैं। और दूसरी बात, आप बहुत अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हो, अब कुछ दिनों से वीडियो के ऊपर अच्छे अच्छे कमेंट कर रहे हो, टॉपिक भी बता रहे हो, तो मेरे को इंटरेस्ट आ रहा है अब आपके लिए वीडियो बनाने में, ठीक है। ऐसे ही क्या अपने कमेंट करते रहें और मेरे को बताते रहें कि मैं, हमें ये ये चीज़ चाहिए, ठीक है। तो देखिए स्टार्टिंग कैसे की, क्योंकि since F N is a sequence of measurable function, हाँ जी हमें पता है कि एफ एन एक सीक्वेंस है मेजरेबल फंक्शन की, which converge in measure to F, जो कि कन्वर्ज करती है किस में, Measure में, एफ की किससे, एफ की Measure से कन्वर्ज करती है। अभी देखो ये पता है कि जो भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस होती है वो बाउंडेड होती है, ये पता होगा। दूसरी बात कि आपको यहाँ Measure theory में convergence का मतलब क्या होता है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि इसका मतलब क्या है, ओके। तो ये देखो कि Measure में convergence इन Measure, इसका मतलब क्या है। देखिए क्या होता है, एक सीक्वेंस एफ एन लो मेजरेबल फंक्शन की is said to converge in measure. वो कब कही जाएगी कि वो कन्वर्ज करती है Measure में to a measurable function F, किसी मेजरेबल फंक्शन एफ से। क्या कह रहा है कि एफ एन एफ को कन्वर्ज तो करती है, लेकिन कन्वर्ज कैसे कि converge in measure. Converge in measure कब कहोगे तो उसको रिटर्न लिख तो ऐसे देते सिंपली, देखो एफ एन एफ को कन्वर्ज करती है इन Measure, मतलब एम ऊपर लिख दिया, ओके। तो ऐसे तो डिनोट करते हैं। उसके बाद इसकी डेफिनेशन है कि कब कहेंगे अगर given epsilon greater than zero के लिए अगर हमें कोई एक एम मिले, स्मॉल एम, जो कि एन में बिलोंग करता हो, सच डैट कि कोई एक्स उठाया सच डैट कि F N X minus F X के जो मॉडुलस है ये किससे छोटा ग्रेटर देन हो एप्सिलॉन से, ये पूरा सेट हो गया। इसकी जो Measure हो वो किससे छोटी हो एप्सिलॉन से। देखो ध्यान से देखना क्या है, एक सेट उठाया एक्स, कैसे, such that F N X minus F X, ये जो उसका जो मॉडुलस है वो किससे बड़ा हो, ग्रेटर देन हो एप्सिलॉन से। ये हो गया अपने पास एक सेट, इस सेट की जो Measure होगी वो किससे छोटी आनी चाहिए एप्सिलॉन से, for all N greater than और इक्वल टू एम, ओके। तो ये convergence इन Measure की ये डेफिनेशन क्या की है रीज फीच, आ, इस फी, इस थ्योरम में यूज की है, ओके। तो वही देखिए वही लिखा हुआ है कि X such that F N X minus F X, वहाँ देखिए एप्सिलॉन था, यहाँ अपनी थ्योरम के अकॉर्डिंग यहाँ एप्सिलॉन की वैल्यू कोई वन ओवर टू की पावर के लेके चल रहे हैं, ओके। तो वही, और उसकी फिर क्या कर दी, इस सेट की क्या ले Measure, और वो किससे छोटी होनी चाहिए एप्सिलॉन, एप्सिलॉन की वैल्यू हम अपनी तरफ से लेके चल रहे हैं वन ओवर टू की power K for all N greater than और इक्वल टू के। यहाँ तक समझ में आया कि एफ एन एक सीक्वेंस उठाई मेजरेबल फंक्शन की जो कि कन्वर्ज कर रही है in measure to F by statement. अगर ये कन्वर्ज करती है तो हमें एक प-, बात पता है convergence इन Measure की डेफिनेशन से कि पॉजिटिव इंटीजर के के लिए एक नेचुरल नंबर एन मिलेगा सच डैट कि X such that modulus of F N X minus F X, इसकी वैल्यू क्या होगी वन ओवर टू की पावर के से ग्रेटर देन, और इस सेट की जो Measure होगी वो लेस देन होगी वन ओवर टू की पावर के से for all N greater than और इक्वल टू एन के। अभी देखिए ये जो आपके पास सेट है ना, ये पड़ा है जो, इस सेट का नाम कोई ई के दे दिया। देखिए वही लिखा हुआ है कि X such that F N X. अभी यहाँ देखिए अगर एफ एन एक्स है और हमें तो जो थ्योरम प्रूव करनी हो इसकी सब सीक्वेंस के लिए बात करने एफ एन के एक्स के लिए, तो यहाँ क्या किया है कि एफ एन एक्स को रिप्लेस कर दिया एफ एन के एक्स और एफ एक्स को एज इट इज़ रखा, ये एक्स सच डैट ये वन ओवर टू की पावर के एज इट इज़ रखा, इस पूरे सेट को क्या किसका नाम दे दिया, ई के का दे दिया, ओके। यहाँ तक समझ में आए, ये लाइनें समझ में आई होंगी आई होप, यहाँ तक थ्योरम कवर। उसके बाद देख लो ए।
इतनी सी थ्योरम है ये बस, लेकिन है बड़ी घुमाऊ। ओके, देखिए अगर अब आपको यही नहीं पता होता कि भाई convergence इन Measure की डेफिनेशन से आया है तो कैसे क्या होता, कुछ समझ में आता कुछ नहीं। तो देखिए यहाँ देखिए कोई अपनी तरफ से ए ले रहा है, ए कैसे ले रहा है, ये आपके पास ए क्या आ गया, देखो चीज़ों को जोड़ते हुए चल रहा है। कैसे कि स्टेटमेंट लिखी, स्टेटमेंट से कन्वर्ज को जोड़ा, कन्वर्ज की डेफिनेशन, फिर क्या किया, एफ एन एक्स मिल गया, हमें सब सीक्वेंस चाहिए, इससे इसको सब सीक्वेंस को जोड़ा जिसका नाम दे दिया ई के। अब क्या करेगा, इस ई के को जोड़ के क्या बनाएगा, ए, ठीक है। तो कुछ चेंजिंग करता जाएगा और पीछे वाली चीज़ों को यूज करता जाएगा। तो देखिए क्या किया, ई के लिया, अभी के की वैल्यू बता दी, के की वैल्यू कोई टी से लेके इनफाइनाइट तक जा रही है, ओके। और फिर बाहर क्या लिया है कि टी की वैल्यू वन से कहाँ तक ले ली, इनफाइनाइट तक। देखो क्या किया है, कोई ई के है, ओके। यहाँ देखो के की वैल्यू को कैसे डिफाइन कर रहा है कि ये कोई टी से इनफाइनाइट जा रही है। अब ये टी क्या है, इस टी को फिर बता दिया कि टी की वैल्यू क्या है, वन से इनफाइनाइट। समझ में आया। ई के लिया, ई के से क्या बता दिया कि के के की वैल्यू जो है, इस के की वैल्यू टी से इनफाइनाइट जा रही है। अब ये टी क्या है, टी की वैल्यू वन से इनफाइनाइट जा रही है, ठीक है। और इसका नाम क्या दे दिया भाई, ए नाम दे दिया। अभी देखो यहाँ क्या किया, Measure अप्लाई करो, Measure ऑफ ए अप्लाई किया और यहाँ भी ओवरऑल Measure अप्लाई की, ठीक है। तो देखिए Measure ऑफ ए, ए की वैल्यू उठा के रख दी इसने, के फ्रॉम टी टू इन्फिनिटी, ये पोर्शन ले लिया, ठीक है। अभी यहाँ देखिए जब Measure का केस होता है तो यूनियन वाली चीज़ जो है सब में बदल जाती है, तो ये यूनियन सब में बदल गया और Measure अंदर ई के पे अप्लाई हो गई। अब यहाँ देखो Measure ऑफ ई के, अभी यहाँ देखो अब आप ई के किसको, इस सेट को लेके चले हो और इसकी वैल्यू क्या है, वन ओवर टू की पावर के। यहाँ देखिए यहाँ के की वैल्यू कहाँ से जा रही है, टी की वैल्यू, टी जो है टी टू इन्फिनिटी, तो यहाँ क्या के से कंपेयर करके जो टी माइनस वन ले दिया और लिख दिया कि टी की value one two three up to चलती रहेगी। अब देखो जब टू की पावर वन तो क्या आएगा, टू की पावर जीरो यानी कि वन आएगा। यहाँ से देखो दिखा क्या रहा है ये, ये देखो ये है, यहाँ से ये आया, यहाँ से ए के निकाल आया, यहाँ से ए बना दिया। अब देखो क्या किया, इस ए पे Measure अप्लाई की, ओके। तो जब ए पे Measure अप्लाई की तो वो क्या कह रहा है कि वो कहीं ना कहीं इस वाली वह इसकी Measure से छोटी होगी, क्योंकि देखिए ये जब पूरी क्वांटिटी ये प्लस ये जब ये मिल के बन रहे हैं आपस में तब ए बन रहा है। व्हेन यू रिमूव ये, ठीक है। तो क्या कर रहा है कि जो ए की वैल्यू जो है इनफाइनाइट तक है, तो क्या कह रहा है कि जब Measure अप्लाई करोगे तो लेस देन और इक्वल टू का साइन आता है Measure में, तो Measure की वैल्यू इसके ऊपर अप्लाई कर दी। Measure क्या हुआ, यूनियन सम में चेंज हो गया Measure ऑफ ई के। अभी क्या कर रहा है, बाय कंपैरिजन ऑफ दिस, इससे कंपेयर कर रहा है ये, और वहाँ बता रहा है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, लेस देन होगी वन ओवर टी माइनस ए से। अभी यहाँ देखिए, जब आप क्या, क्या कह रहा है कि यहाँ से क्या हुआ, जो ए की Measure है वो जीरो आ गई, क्योंकि बाय convergence क्या होता है, ये एप्सिलॉन को ही डिनोट कर रहा है, और एप्सिलॉन क्या होता है, एक आर्बिट्रेरी स्मॉल वैल्यू होती है, ठीक है। तो इसको अगर हम नेगलेक्ट कर देते हैं, ठीक है, तो क्या होता है कि Measure ऑफ ए अपने पास क्या आ जाएगी, जीरो। अब हम क्या कह रहे हैं कि जो सीक्वेंस है जो कि हमें प्रूव करना था कि एफ एन के एक्स की जो वैल्यू है वो एफ एक्स को क्या करेगी, कन्वर्ज करेगी, ठीक है। उसके लिए क्या कर रहा है कि कोई यहाँ ए है, क्या कर रहा है, कोई एक्स पॉइंट उठा रहा है, किससे, ए के कॉम्प्लीमेंट से। समझ में आया? तो देखो क्या कह रहा है कि अगर एक्स ए के कॉम्प्लीमेंट में बिलोंग कर दे, ये कोई सेट ए है तो इसका कोई कॉम्प्लीमेंट जो है वो आउटसाइड होगा, ठीक है। तो ये एक्स पॉइंट किसमें बिलोंग कर रहा है, इस आउटसाइड वाले, तो ऑब्वियस सी बात अगर इसमें बिलोंग कर रहा है तो इस ए वाले पोर्शन में तो बिलोंग करेगा ही नहीं, ठीक है। तो यही कह रहा है कि अगर एक्स ए में बिलोंग नहीं करेगा तो एक्स में ए की वैल्यू क्या है ये, तो ये इसका मतलब एक्स इसमें बिलोंग नहीं करेगा, ठीक है, for all T belongs to N. अब देखो क्या कर रहा है, इसको इधर ले गया तो F N X minus mod of F X, इसकी वैल्यू हमें पता है, ये रही F, sorry F N X minus F X की वैल्यू वन ओवर टू के, तो वही लगा रहा है कि इसकी वैल्यू क्या आ गई, लेस देन और इक्वल टू आ गई वन ओवर टू के for all K belongs K greater than और इक्वल टू टी। अभी देखो ये फिर से वही एप्सिलॉन की जगह ये लेके चलो, यानी कि एक बहुत ज़्यादा स्मॉल क्वांटिटी होती है, ठीक है, जो कि जीरो को कन्वर्ज कर जाएगी। तो इससे क्या होगा कि जब ये साइड जीरो तो क्या हो जाएगा, इस एफ एक्स को इधर भेज दो तो क्या अप्रूव हो के आ गया कि एफ एन एक्स किसको कन्वर्ज कर रही है, एफ एक्स को, ओके। तो वही लिख, फिर ये लिख दिया कि hence F N K converge to F almost everywhere. थी ना, मैंने तो पहले ही कहा था छोट जितनी छोटी उतनी खोटी। तीन चार लाइनें लेकिन बहुत बेकार की। एफ एन एक सीक्वेंस उठाई मेजरेबल फंक्शन की, कन्वर्ज करती है एम Measure में, यहाँ से कन्वर्ज से कन्वर्ज की, अभी अभी जो मैंने बताया उसको यूज किया, एप्सिलॉन की जगह वन ओवर टू के लेके चल रहा है, ठीक है। फिर क्या किया है, इस एफ एन के एक्स की जगह एफ एन के डाला और उसके पूरे की वैल्यू क्या दे दी, ई के। इस पूरे ई के को दो पोर्शन में डिवाइड किया कि के की वैल्यू तो टी टू इन्फिनिटी जाएगी और टी की वैल्यू वन से इन्फिनिटी, ओके।
अभी क्या कर रहा है, दोनों तरफ Measure अप्लाई कर रहा है, तो ये तो टी की वैल्यू है, यहाँ से तो कोई लेना देना है नहीं, टी की वैल्यू के साथ इंटरसेक्शन ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ से Measure आ गई, ये समेशन में चेंज हुई, इसकी value one over two T की पावर नो ये। अब ये देखिए ये पूरा एप्सिलॉन जैसा ही केस बन गया है, तो यहाँ क्या होगा, ये जीरो को टेंड कर जाएगा तो Measure जीरो। क्या कर, हम क्लेम करके चल रहे हैं कि ये इसको कन्वर्ज करती है, किसके लिए, for all x belongs to A complement. अगर एक्स ए कॉम्प्लीमेंट में बिलोंग करता है तो एक्स ए में बिलोंग नहीं करेगा। फिर हमें पता है कि ये चीज़ किसके इक्वल होती है, less than equals to one over two के, और ये चीज़ हमारे पास आ गई, ठीक है। Thank you, best of luck.